साथियों, भारत के कितने ही प्रोड़क्स हैं, जिनकी दुनिया भर में बहुत डिमांड है। और जब हम भारत के किसी लोकल प्रोड़क्स को ग्लोबल होते देखते हैं, तो गर्व से भर जाना स्वाभाविक है। ऐसा ही एक प्रोड़क्ट है अराकु कौफी। अराकु कॉफी आंदर प्रदेश के अलूरी सिताराम राजु जिले में बड़ी मात्रा में पैदा होती हैं। ये अपने रीच फ्लेवर और अरोमा के लिए जानी जाती हैं। अराकु कॉफी की खेती से करीब डेड़ लाक आदिवासी परिवार जुड़े हुए हैं। अराकु कॉफी को नई उंचाई देने में गिरिजन कॉपरेट्व की बहुत बड़ी भूमी का रही हैं। इसने यहां के किसान भाई बहनों को एक साथ लाने का काम किया और उन्हें अराकु कॉफी की खेती के लिए प्रोथसाहन दिया। इससे इन किसानों की कमाई भी बहुत बड़ गई हैं। इसका बहुत लाब कॉणडा डोरा आदिवासिस हमुदाय को भी मिला है। कमाई के साथ साथ उन्हें सम्मान का जीवन भी मिल रहा है। मुझे आध है एक बार विशागा पत्नम में आंद्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबु नाइडू गारू के साथ मुझे इस कॉफी का स्वाद लेने का मौका मिला था। इसके टेस्ट की तो पुछे ही मत कमाल की होती है एक कॉफी। अराकू कॉफी को कई ग्लोबल अवर्ड्स मिले हैं। दिल्ली में हुई G20 समिट में भी कॉफी चायू ही थी। आपको जब भी अवसर मिले आप भी अराकू कॉफी का अनन्द जुरूर ले। चातियों लोकल प्रोड़क को ग्लोबल बनाने में हमारे जम्मू कश्मीर के लोग भी पीछे नहीं है। पिछले महिने जम्मू कश्मीर ने जो कर दिखाया है वो देश भर के लोगों के लिए भी एक मिशाल है। यहां के पुलवामा से स्नोपीज की पहली खेप लंदन बेजी गई। कुछ लोगों को ये आइडिया सुझा कि कश्मीर में उगने वाली एक्जोटिक वेजिटेबर्स को क्यों ने दुनिया के नक्से पर लाया जाए। बस फिर क्या था। चकुरा गाउं के अब्दुलराशिन मिर जी इसके लिए सबसे पहले आगया आए। उन्होंने गाउं के अन्य किसानों की जमीन को एक साथ मिला कर स्नोपीज उगाने का काम शुरू किया। और देखते ही देखते स्नोपीज कश्मीर से लंदन तक पहुंचने लगी। इस सफरता ने जम्मु कश्मीर के लोगों की समृद्धी के लिए नए द्वार खुले हैं। हमारे देश में ऐसे यूनिक प्रोडक्स की कमी नहीं है। संस्कृत भाषायाम आरभे आप सोच रहे होंगे कि मन की बात में अचानक संस्कृत में क्यों बोल रहा हूं। इसकी बज़े हैं। आज संस्कृत से जुड़ा एक खास अवसर। आज 30 जुन को आकाश्वाने का संस्कृत बुलेटिन अपने प्रसारण के 50 साल पूरे कर रहा है। पचास वर्सों से लगाता इस बुलेटिन ने कितने ही लोगों को संस्कृत से जोड़े रखा है। मैं आल इंडिया रेडियो परिवार को बदाई देता हूं। साथियों संस्कृत की प्राचीन भारतिय ज्ञान और विज्ञान की प्रगति में बड़ी भूमी का रही है। आज के समय की मांग है कि हम संस्कृत को सम्मान भी दें और उसे अपने दैनिक जीवन से भी जोड़ें। आज कल ऐसा ही एक प्रयास बैंगलूरू में कई और लोग कर रहे हैं। बैंगलूरू में एक पार्क है कब्बन पार्क। इस पार्क में यहां के लोगों ने एक नई परंपरा शुरू किया है। यहां हप्ते में एक दिन हर रविवार बच्चे यूवा और भुजुर्ग आपस में संस्कृत में बात करते हैं। इतना ही नहीं यहां वाद विवाद के कई शैसन भी संस्कृत में ही आविजित किये जाते हैं। इनकी इस पहल का नाम है संस्कृत विकेड। इसकी सुरुवात एक वेबसाइट के जरिये समस्टी गुबी जी ने की है। कुछ दिनों पहले ही शुरू हुआ यह प्रयास बैंगलूरू वाज़ियों के बीच देखते ही देखते काफी लोगप्रिय हो गया है। अगर हम सब इस तरह के प्रयास से जुड़े तो हमें विश्व की इतनी प्राचिन और वैज्यानिक भासा से बहुत कुछ सिखने को मिलेगा।